अमारे सरीर में बोजन और दवाईयों के साथ कई नुकसान दाय केमिकल्स भी पहुंचते हैं जो सरीर में इंपेक्शन, केंसर और कई जानलेवा विमारियों का कारण बनते हैं इसलिए हमें रेगुलर अमारे सरीर को डिटॉक्स करने की जरुवत होती है रोजाना गर पर बड़ी आसानी से आवला और नीबू का जूस बना कर हम अपने सरीर को डिटॉक्स कर सकते हैं एक गिलास पानी गरम करके गुनगुना कर ले इसमें एक चम्मच आउले का रस एक चम्मच नीबू का रस और एक चम्मच सहद मिलाएं आउले के रस को गर पर निकाल सकते हैं या पिर आउले का चून या पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें पांच काले मिर्च बारिक पीस कर मिला ले इसमें चुटकी बर काला नमक भी मिला सकते हैं जिससे यह हेल्थ डिंक और भी स्वाधिश्ट और गुंकारी हो जाती है इसे रोज सुबर खाली पेट धीरे धीरे करके पी हैं मुँ में उपस्तित लार के गुने से इसके ज़्यादा फाइदे हमें मिलते हैं आउला और निबू का जूस हमारे पूरे सरील को डिटोक्स करता है और सारे विशाक्त पदार्थ सरील से बाहर निकालता है यह आँकों के लिए फाइदे मन दे और आँकों की रोशनी को बढ़ाता है जुरियां मुहासे और दागदब्बे दूर करके तवचा में चमक लाता है और उम्र के बढ़ने का असर कम करता है एंटी एजिंग इपेक्ट देता है आँले में उपस्तित एंटी ओक्सिदेंट्स, बीमार और मरत कोशिकाओं का पुर्णर निर्मान करते हैं जो की इंपेक्शन, कैंसर और बुड़ापे को रोकने में सायक है बुड़ापे में आँले का सेवन अम्रत तुल्ले है आँला सरीर और मस्तिस्क को ठंड़ा कुरदान करता है मस्तिस्क के तंतों में तरावट लाता है और दिमाग को तेज करता है रोजाना एक से दो चमबच आँले का सेवन प्रियाप्त है इससे ज़्यादा आउले के सेवन से कब्ज, पाचन में प्रोब्लम और पेसाब में जलन हो सकती है आउला की प्रकर्टी ठंडी होती है इसलिए सर्दियों के दिनों में सहद और काली मिर्च जरूर मिलाएं और गुलगुले पानी का पुर्योग करें यहां हेल्थ डिंक ताजगी से बरपूर है, लेजिनेस को दूर करती है और एक्टिव बनाए रखती है इसका सेवन जरूर करें और इसके ज़्यादा से ज़्यादा फायदे उठाएं